तो हेलो दोस्तों, आज का वीडियो जो होने वाला है एक और स्पेसिफिक टॉपिक पर बेस्ड होने वाला है, जहां पे आज हम लोग सीखेंगे न्यूटन लॉ ऑफ ग्रेविटेशन। बहुत सुना होगा इसके बारे में और इसका एप्लीकेशन भी बहुत ज्यादा है, तो इसको समझेगा आज के वीडियो में और सारी चीजों को आज हम लोग बहुत अच्छे तरीके से क्लियर करने वाले हैं एक चीज को। दोस्तों समझना है इस सारे इस टॉपिक को तो बने रहना वीडियो के एंड तक। तो कैसे आप सभी लोग, I hope you are fine. तो मैं आपका स्वागत करता हूं आपका हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials पर। स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो आज का वीडियो बता स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज बता देना चाहता हूं कि अभी तक बहुत सारे डाउट्स आपके मन में आ रहे होंगे और उन डाउट के बारे में आप लोगों को कुछ भी पूछना होगा तो आप लोग सिंपली मुझे 97 अंडरस्कोर मंसूरी पे फॉलो करके आप लोग वहां पे डाउट मेरे से मुझसे क्लियर करके ले सकते हैं। उसके अलावा आप लोग कुछ और चीजें जैसे बात करना चाहते हो तो भी आप लोग मेरे साथ मैसेज करके आप लोग आपके जितनी भी चीजें वो वहां पर क्लियर कर सकते हैं। फर्दर इन्फॉर्मेशन के लिए आप लोग हमें JR Tutorials के चैनल पे ज्वाइन करके आ, बहुत सारे चीजों के बारे में इंफॉर्मेशन कलेक्ट करके ले सकते हैं। अब स्टार्ट करता हूं आज का वीडियो। तो आज का वीडियो बेसिकली बेस्ड होने वाला Universal Law of Gravitation, जो आप लोगों ने नाइन्थ स्टैंडर्ड में स्टार्ट से पढ़ा होगा। अब इसका एप्लीकेशन बहुत ही वास्ट है, आप लोग ने 11th standard में पढ़ा होगा एस्केप वेलोसिटी और इसके अलावा बहुत सारी चीजें आपने पढ़ी होगी, वो यहाँ पर आप लोग को समझाने वाला हूं। अब वो सारी चीजें तो मैंने, लेकिन न्यूटन लॉ ऑफ ग्रेविटेशन को बहुत अच्छे तरीके से मैं आपको क्लियर करवा दूंगा। स्टार्ट करते हैं विद बेसिक डेफिनेशन, जो इसका स्टेटमेंट होता है उसको पहले समझते हैं। तो दोस्तों ये रहा आपका डेफिनेशन या फिर स्टेटमेंट बोल सकते हो आप लोग। तो इसको यहाँ पर देखो क्या बोला है न्यूटन लॉ ऑफ ग्रेविटेशन, क्या बोलता है हमें, every object attracts every other object, मतलब जितने भी ऑब्जेक्ट है वो हर एक दूसरे को अट्रैक्ट करता है। तो every object attract every other object with a force which is directly proportional to, एक फोर्स होता है दोनों के बीच में, अट्रैक्शन ऑफ फोर्स होता है, which is directly proportional to क्या, product of their masses and inversely proportional to square of distance between them. Again I am explaining, every object attract every other object with a force which is directly proportional to the uh, which is directly proportional to the product of their masses and inversely proportional to the square of distance between them. इसे बहुत अच्छे तरीके से आप एक बार लर्न कर लेंगे, उसके बाद इसको समझेंगे। देखो हर एक ऑब्जेक्ट हर दूसरे ऑब्जेक्ट को अट्रैक्ट करता है। जैसे कि मैं यहाँ पर खड़ा हूं, मेरे सामने कैमरा लगा हुआ है, तो वो कैमरा मुझे अट्रैक्ट कर रहा है with a force which is directly proportional to क्या, हम दोनों के मासेस का प्रोडक्ट। मान लो कि मेरा मास है 70 केजी और कैमरे का मास है दोस्तों अज्यूम करते हैं 1 केजी, तो हम दोनों एक दूसरे को अट्रैक्ट कर रहे हैं with a force which is directly proportional. किसको प्रोपोर्शनल है, हम दोनों के मासेस के प्रोडक्ट को, और इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगा हम दोनों के बीच के डिस्टेंस को। अब इसे एक एग्जाम्पल के साथ भी समझेंगे, लेकिन पहले इस चीज को यहाँ पर स्टेटमेंट फॉर्मेशन में अपन लिखते हैं। मैंने दो मासेस कंसीडर करे हुए हैं, एक मास कंसीडर करा हुआ m1, दूसरे मास कंसीडर किया m2। दोनों के बीच के सेंटर का डिफरेंस डिस्टेंस है दोस्तों d। अब इन दोनों के बीच से हम लोग क्या निकालेंगे, फॉर्मूले को निकाल के लिखेंगे। देखो कैसे होता है। अब अपने डेफिनेशन क्या बोला, F यानी force which is directly proportional to product of their masses, दो बॉडीज के मासेस को डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो गया, तो आपने दो बॉडी कंसीडर कर ली इसके लिए। आगे बढ़ते हैं, एंड यही force which is inversely proportional to what, square of square of what distance between them, दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है इसको स्क्वायर को डायरेक्टली इनवर्सली प्रोपोर्शनल हो जाता है। अब मैं दोनों को कंबाइन करूंगा तो देयरफॉर मैं ऐसे लिख सकता हूं F इक्वल टू यहां पर क्या हो जाएगा m1 M two, sorry equal to तो नहीं आएगा, यहाँ पर गलती से इक्वल टू आ गया, एफ प्रोपोर्शनल हो जाएगा, क्या हो जाएगा, proportional to M one M two upon D का स्क्वायर। ये समझ में आ गया। अब प्रोपोर्शनल के सिंबल को गायब करेंगे तो क्या आता है, इक्वल टू, लेकिन जब इक्वल टू आता है तो एक कांस्टेंट को अपने साथ लेकर आता है, तो ये आप लोग को पता होगा। तो यहाँ पर एफ इक्वल टू क्या हो जाएगा, कांस्टेंट, यहाँ पर एक कांस्टेंट आने वाला है M one M two upon D square वैसे रहेगा। अब कांस्टेंट क्या आएगा, यहाँ पर कांस्टेंट आता है जी, जी माने जीनियस है ना, नहीं, यहाँ पर जी का मतलब होता है यूनिवर्सल ग्रेविटेशन कांस्टेंट। क्या होता है जी यानी क्या, यूनिवर्सल, जी मेरा क्या होता है, कांस्टेंट होता है, और कौन सा कांस्टेंट होता है, universal gravitation, gravitation constant, constant जो पूरे के पूरे मतलब यूनिवर्स में इसकी वैल्यू सेम है। वैल्यू कितनी है, 6.67 into ten raise to minus eleven newton metre square पर केजी स्क्वायर। याद कर लो, newton metre square पर KG square, newton metre square पर केजी स्क्वायर। फिर से देखो, फिर से यहां पर देख लो, F proportional to M one M two, F is inversely proportional to distance का square, F proportional to M one upon, M one M two upon D का स्क्वायर, प्रोपोर्शनल को गायब किया, इक्वल टू आया, जी को लेकर आया तो F is equal to G M one M two upon R का स्क्वायर, यानी डी का स्क्वायर यहां पर है, तो डी लिखा हुआ, कभी कभी आर भी मिलेगा, तो डी का square. And this is what, this is what the formula for Newton law of gravitation, where G is what universal gravitation constant, और उसकी वैल्यू फिक्स होती है, कितनी होती है, 6.67, कितनी होती है दोस्तों, 6.67 into ten raise to minus eleven. इसे नोट करके रख लेना, बहुत काम की चीज है और जिसे आप लोग को हमेशा याद करके रखना है। तो ये था आप लोग का न्यूटन लॉ ऑफ ग्रेविटेशन। अब इसे एक एग्जांपल को भी एग्जांपल के साथ समझते हैं। देखते हैं, एक क्वेश्चन दिया हुआ है, suppose there are two man, T H E I, there are, there are T H E R E, there are two men, there are two men, दो मैन है वहां पर, जहां पर, जहां पर जिनके मासेस हमारे पास 50 केजी और 100 केजी। मान लो कि मैं खड़ा हूं, यहां पर एक और मैन खड़ा हुआ है। अब इन दोनों, हम दोनों के जो भी हम लोग बॉडी एक तरीके से मास ही है, फिजिक्स में हम लोग कुछ भी मैन नहीं होते, हम लोग सबके सब बॉडी ऑब्जेक्ट या फिर पार्टिकल होते हैं। तो यहाँ पर मैं एक बॉडी हूं और मेरे बगल में एक और बॉडी खड़ा है, तो इन दोनों के बीच में क्या है दोस्तों, एक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है। हम दोनों के बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, और फोर्स ऑफ अट्रैक्शन का फॉर्मूला क्या है वो हम लोग को पता है। क्या फॉर्मूला है दोस्तों, F is equal to G M M one M two upon R square. तो यहाँ पे पहले लिख लेते हैं गिवन में क्या दिया हुआ है। गिवन को मैं फटाफट से यहाँ पे नोट करवाता हूँ और करता हूँ। तो यहाँ पर आएगा एम वन, एम वन की वैल्यू कितनी है हमारे पास, एम वन देखो फटाफट से, एक मास है हमारे पास 100 और एक मास है 50, तो पहला 50 केजी है और दूसरा मास है हमारे पास 100 केजी है। अब दोनों ऑब्जेक्ट के बीच का जो डिस्टेंस है या फिर डिफरेंस बोल सकते हैं 1 मीटर, तो मैंने डी की वैल्यू दी 1 मीटर। हम लोग को फाइंड क्या करना है, हमें फाइंड करना है फोर्स। क्या फाइंड आउट करना है, फोर्स। लेकिन इसके लिए हम लोग को एक फॉर्मूला याद होना चाहिए। तो सॉल्यूशन यहाँ पे स्टार्ट करता हूँ। सॉल्यूशन में F is equal to what, G M one M two upon में क्या आ जाएगा, डी का स्क्वायर। अब देखो जी की वैल्यू हमारे पास नहीं, लेकिन हम लोग को याद होना चाहिए जी कितना होता है, 6.67 into ten raise to minus eleven newton metre square पर KG का स्क्वायर। बस यहाँ पे पुट करना है। जी की वैल्यू कितनी हो जाएगी? Six point six seven into ten raise to minus eleven. M one की वैल्यू कितनी है? एम वन हमारे पास है फिफ्टी, एम टू हमारे पास है हंड्रेड, अपॉन डी का स्क्वायर, डिस्टेंस हमारे पास है वन, वन का स्क्वायर। अब इसे सॉल्व कर लेंगे थोड़े अच्छे तरीके से तो क्या आ जाएगा आंसर, ध्यान देना। 6.67 वैसे ही रखता हूँ, टेन रेस टू माइनस इलेवन को भी मैं वैसे ही रखता हूँ, इसे मल्टीप्लाई कर दूंगा तो कितना हो जाएगा। अब देखो यहाँ पे तीन जीरो फाइव को मैं अलग कर लेता हूँ, इसको थाउजेंड अलग कर लेता हूँ। अब फाइव से इसको मल्टीप्लाई करता हूँ, देखो फाइव सेवन सा थर्टी फाइव थ्री यहाँ पे, फाइव सिक्स सा फाइव सिक्स सा थर्टी, थर्टी प्लस थ्री थर्टी थ्री, यहाँ पर थ्री, ओके फाइव सिक्स सा थर्टी थर्टी थ्री, तो पॉइंट आ गया thirty three point three five into ten raise to minus eleven और इंटू थाउजेंड, थाउजेंड को अपन टेन रेस टू थ्री लिख सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर एक पॉइंट शिफ्ट करता हूँ तो मैं बड़े नंबर को छोटा बना रहा हूँ, तो थ्री पॉइंट थ्री थ्री फाइव जब छोटा करते हैं तो इसका पावर एक से कम हो जाएगा, मतलब माइनस में तो प्लस में आ जाएगा, एक पावर प्लस में, तो माइनस टेन इलेवन था तो प्लस टेन, मतलब एक कम कर दिया तो इलेवन में आ जाएगा, टेन, टेन में हो जाएगा। अब यहाँ पर ध्यान दो दोस्तों, यहाँ पर हमारे पास क्या टेन रेस टू थ्री है, इसको भी सॉल्व कर लेंगे तो three point three three five into ten raise to minus seven, ये आप लोग का आंसर आ जाएगा। ये किसका वैल्यू है? फोर्स, और फोर्स का यूनिट क्या होता है? न्यूटन। तो इस तरीके से हम लोग क्या मिल गया, force is equal to three point three three five into ten raise to minus seven newton. तो दो पर्सन यहाँ पर खड़े हैं जिनका मासेस क्या है फिफ्टी और हंड्रेड केजी है, तो उन लोग के बीच का जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगा जब उन लोग वन मीटर की दूरी पर खड़े रहेंगे तो कितना आएगा, three point three three five into ten raise to minus seven newton. वरना समझ रहे हो कितना छोटा फोर्स है हम दोनों के बीच में एक्ट हो रहा है। इसीलिए आप लोग जब भी इधर उधर घूमते हो तो आपको ना कभी ये फोर्स फील नहीं होता। अब मान लो कि एक और ऑब्जेक्ट लेता हूं जिसका मास है हमारा अर्थ, अर्थ के ऊपर एक छोटा सा तुच्छ सा मनुष्य बैठा हुआ है, हम जैसे मैं, तो ये बहुत ही ना, ना बोल सकते हैं अर्थ के मुकाबले में कुछ भी नहीं हूं। तो अर्थ के मास के, अर्थ के बॉडी के बीच से हमारे बीच का जो डिस्टेंस है बहुत बड़ा है, और उसके अलावा अर्थ, अर्थ का जो मास है बहुत बड़ा है, तो उस केस में जो फोर्स होता है हम लोग को फील होता है, समझ में आया? इसलिए हम लोग अर्थ की तरफ अट्रैक्ट होते हैं। तो न्यूटन लॉ ऑफ ग्रेविटेशन इस चीज को भी बहुत अच्छे तरीके से समझ, समझाता है और सम, समझते हैं हम लोग इस चीज को। तो ये फंडे को हम लोग समझेंगे अगले किसी वीडियो में। आज के लिए बस इतना ही। आप लोग को मुझे समझाना था Newton law of gravitation. Hope formula आप लोग को समझ में आ गया होगा, होप किस तरीके से इसको अप्लाई करना वो भी समझ में आ गया होगा। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, मिलेंगे ऐसे किसी वीडियो में। तब तक के लिए क्या करना है, वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है। तब तक के लिए stay tuned and good bye.